अगर आपको लगता है केजरीवाल ईमानदार है, मेरे पक्ष में वोट दे देना। अगर आपको लगता है केजरीवाल गुनाहगार है, मेरे को वोट मत देना।
पार्टी की छवि को मजबूत करना, चुनावी जंग में उतरना, मुख्यमंत्री पद की कुर्सी को बचाए रखना या फिर अपनी छवि को सुधारना या फिर अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाना, आखिर arvind kejriwal का इरादा क्या है? जी हां, इन्हीं सवालों का जवाब तलाशने का प्रयास करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ और दिल्ली से आ रही बड़ी खबर से शुरुआत करते हैं। दिल्ली में क्या कुछ घट रहा है इस बारे में बात करेंगे। हमारे सहयोगी लोकेंद्र सिंह चंपावत से अपडेट लेंगे। दिल्ली में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने दो दिन बाद इस्तीफा दिए जाने की बात कही है। लोकेंद्र, दिल्ली से क्या अपडेट मिल पा रहा है?
इस वक्त की बड़ी खबर है कि दिल्ली के सीएम ने ऐलान किया है कि आज के आज से दो दिन बाद वो सीएम पद से इस्तीफा दे देंगे और लोगों के बीच में जाएंगे। उन्होंने कहा है कि अब दिल्ली की जनता तय करेगी, वो सारे मिलकर तय करेंगे कि केजरीवाल को सीएम बने रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, या वो वापस सीएम पद के लिए आएंगे।
हम्म
वो जब जनता के ऊपर उन्होंने फैसला छोड़ दिया है।
हम्म पार्टी में क्या चल रहा है?
पार्टी में अभी तक सबसे बड़ी बात थी कि केजरीवाल की जो आम आदमी पार्टी है उनमें सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि केजरीवाल जो पार्टी के लीडर हैं वो ग्राउंड पे आ गए हैं, वो जेल से बाहर निकल चुके हैं।
हम्म हम्म
तो सबसे बड़ी खुशी की लहर ये है कि उनके नेता उनके बीच में आ गए हैं जो उनको लीड करके आगे की तरफ ले जाएंगे। लेकिन केजरीवाल का कहीं ना कहीं मा-, मानना है कि लोगों के बीच में मैं जाकर फिर से अपनी छवि मजबूत करने का काम करूंगा। और जो जैसा कि दिल्ली में बहुत सारी समस्या है, पानी को लेकर है, बिजली को लेकर है, कहीं बहुत, बहुत सारी स्टोरियां भी सामने आई है जिसमें दिल्ली के लोगों को खराब पानी का सामना करना पड़ रहा है, कूड़े से राहत नहीं मिल पा रही है।
जी हम्म
तो ऐसी तमाम चीज़ें हैं, उनको, उनसे लड़ने के लिए केजरीवाल अब ग्राउंड पे उतरेंगे और लोग उनसे, उनके ऊपर फिर से विश्वास जताते हैं या नहीं, उसको लेकर अब देखने वाली है।
हम्म तो कहने का मतलब पार्टी की छवि मजबूत करने की कोशिश arvind kejriwal की अभी है।
जी, पार्टी की सभी केजरीवाल फिर से जनता के बीच में जाएंगे, हरियाणा चुनाव में जाएंगे। हालांकि हरियाणा चुनाव में आम आदमी पार्टी की मजबूत स्थिति नहीं है, फिर भी वो जाके अपना दावा ठोकेंगे, वहाँ चीज़ों को बेहतर करने का, अपनी छवि सुधारने का प्रयास करेंगे।
जी
इन सब चीज़ों को लेकर वो आज ग्राउंड पे उतरेंगे, जनता के बीच में जाएंगे।
जी, बहुत शुक्रिया लोकेंद्र चंपावत हमारे सहयोगी, जो कि इनपुट डिपार्टमेंट देखते हैं। खबरें जो आप देखते हैं तमाम स्क्रीन पर, वो खबरें पहले यहाँ आती हैं और उनको फिल्टर करके आगे भेजने का काम हमारे सहयोगी लोकेंद्र चंपावत करते हैं। और
दो दिन के बाद, आज से दो दिन के बाद मैं सीएम की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं।
जो दिल्ली से खबर आ रही है उसमें जो जानकारी है वो एक बड़ी दिलचस्प बात यह कि दिल्ली में अगर arvind kejriwal मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देते हैं तो उसके बाद मुख्यमंत्री कौन होगा? जी हां, इस विषय को, इस सवाल को कई बार हमने सोशल मीडिया पर देखने का प्रयास किया तो सोशल मीडिया पर कई अलग-अलग तरह की लहर चल रही है, लेकिन जो हकीकत है पार्टी के अंदर जो मौजूद सूत्र हैं वो क्या बता रहे हैं।
क्या नाम चल रहे हैं अभी? हालांकि आपको बता दें इस वक्त उन सभी कयासों, उन सभी जानकारियों को अगर दरकिनार कर भी दिया जाए जो प्रत्यक्ष नजर आ रहा है सामने, जिसमें बड़े चेहरों की अगर हम बात करें तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के अलावा पार्टी में नंबर दो की पोजीशन पर कभी manish sisodia हुआ करते थे। manish sisodia हुआ करते थे इसलिए क्योंकि दिल्ली में जिस तरह की शराब नीति घोटाला मामले की घटना घटित हुई और तमाम जो आरोप लगे, जेल में वो रहे सत्रह महीने, उसके बाद बाहर आए, लेकिन manish sisodia को लेकर arvind kejriwal के मुख से कभी इस तरह की बात नहीं निकली कि हो सकता है कि उन्हें मुख्यमंत्री पद दिया जाए या arvind kejriwal केंद्र की राजनीति में जाए। हालांकि sunita kejriwal को उन्होंने मुख्यमंत्री पद के लिए तमाम मीटिंग्स में जाने का और मंचों पर देखने का जो मौका मिला, उससे साफ जाहिर था कि मुख्यमंत्री अगर बनाया जाता है, अगर वो इस्तीफा किसी भी परिस्थिति में देते भी हैं तो sunita kejriwal यानी arvind kejriwal की पत्नी मुख्यमंत्री हो सकती हैं। उसके बाद सौरभ भारद्वाज जो कि प्रवक्ता हैं और बड़े नेता हैं, विधायक हैं, आम आदमी पार्टी का काम अभी लंबे समय से वो देख भी रहे हैं, तो सौरभ भारद्वाज एक बहुत बड़ा चेहरा है, बहुत बड़ा नाम है जो मुख्यमंत्री पद की रेस में हम मान सकते हैं। और हालांकि पार्टी की तरफ से ऐसा कोई दावा नहीं किया गया कि क्या उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाएगा या नहीं बनाया जाएगा, लेकिन arvind kejriwal की बातों से साफ जाहिर है कि manish sisodia को भी फिलहाल इस कुर्सी तक पहुंचने के लिए कुछ और रगड़, कुछ और झगड़ करनी पड़ सकती है और संभव है कि उसके बाद भी वो शायद वहां तक ना पहुंच पाएं, क्योंकि उन्हें और चुनावों में अलग-अलग राज्यों में भेजे जाने की तैयारी आम आदमी पार्टी अपने ग्रास रूट लेवल पर कर रही है। संदीप पाठक, संदीप पाठक का नाम काफी चर्चा में है और ये संभावना है कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री पद के लिए कोई ऐसा चेहरा जो arvind kejriwal या sunita kejriwal के अलावा हो सकता है तो वो संदीप पाठक का भी चेहरा हो सकता है। राज्यसभा सदस्य हैं पार्टी की तरफ से और कद्दावर नेता हैं, आम आदमी पार्टी का पक्ष बड़ी मजबूती से रखते हैं। इसके अलावा atishi marlena, अगर आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो उनके द्वारा जो काम आम आदमी पार्टी को संभालने का किया गया, दिल्ली सरकार का जो कामकाज उन्होंने किया, अघोषित रूप से न जाने कितने ही मंत्रालयों को वो संभाल रही हैं दिल्ली सरकार में, और इस वक्त भी वो इन सभी विषयों पर विचार विमर्श कर रही हैं और तमाम जो गो हेड किए जाने या साइन करके कार्रवाई को आगे बढ़ाना है वो atishi marlena के ही हाथ में है। वित्त आयोग की एक बैठक हुई थी जिसमें atishi marlena दिल्ली का पक्ष रखने के लिए पहुंची थी बतौर वित्त विभाग के लिए, और ये सभी जो अटकलें हैं, ये सभी जो बातें हैं, उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि दिल्ली में चुनाव को लेकर के भी arvind kejriwal ये मांग कर रहे हैं कि महाराष्ट्र में नवंबर में चुनाव होने, आप दिल्ली में भी नवंबर में ही चुनाव करवा लीजिए, जबकि कायदे से जो चुनाव है वो चुनाव आयोग की प्लानिंग के अनुसार होना होता है और चुनाव आयोग की प्लानिंग के अनुसार जो एक संभावित समय, समय तय किया गया वो जनवरी 2025 या फरवरी 2025 में हो सकता है। हालांकि जनवरी या फरवरी के बाद ही ये चुनाव होंगे, ये बात विधानसभा की जो असेंबली सेशन है वो खत्म होने के उसके जो टाइम पीरियड है उसके हिसाब से भी तय होती है। हालांकि अभी चुनाव आयोग ने इस बारे में कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिए हैं, लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ये कह रहे हैं कि वो चाहते हैं कि नवंबर में ही महाराष्ट्र के साथ आप यहां पर भी चुनाव करवा लीजिए।
और पता चल जाएगा कि दूध का दूध पानी का पानी हो गया है, क्योंकि दिल्ली में, दिल्ली की जनता में अभी भी arvind kejriwal को लेकर पूर्ण विश्वास है। ये कहना है arvind kejriwal का, सौरभ भारद्वाज का। सौरभ भारद्वाज से भी हमने बातचीत की तो उन्होंने इस बारे में कहा कि दिल्ली की जनता arvind kejriwal को फिर से स्वीकार करेगी, क्योंकि वो एक बार फिर से लोगों के बीच जाएंगे। अब अब इस पूरे मैकेनिज्म को आप समझिए कि कैसे हरियाणा विधानसभा चुनाव, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव और जो चुनाव दिल्ली में होने उसमें arvind kejriwal या आम आदमी पार्टी की हवा कैसे बने, इसके लिए प्रयास हो रहा है। चूंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal लंबा समय गुजार कर जेल से अब बाहर आ चुके हैं, अभी वो रिहा नहीं हुए, जमानत पर छूटे हैं और इस चुनाव में प्रचार करने की उन्हें पूरी छूट है। लेकिन मुख्यमंत्री के तौर पर अभी न वो कोई फाइल साइन करेंगे, न वो किसी अधिकारी से मीटिंग करेंगे, न मुख्यमंत्री कार्यालय में ही वे जाएंगे, क्योंकि सबूतों से वे छेड़छाड़ कर सकते हैं। इस तरह की बातें भी सीबीआई के द्वारा कही गई थी कोर्ट में जब उन्हें सशर्त जमानत दी गई थी। arvind kejriwal का यह कहना है कि मैं दिल्ली की जनता के बीच जाऊंगा, घर घर जाऊंगा, मैं गली गली जाऊंगा, लोगों से मिलूंगा और उनसे ये पूछूंगा कि क्या आप मुझे अभी भी ईमानदार मानते हैं। बहरहाल ये तो जनता जवाब देगी। आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं हमें कि क्या arvind kejriwal जो सवाल पूछ रहे हैं कि वो ईमानदार हैं या नहीं है, आप उस पर जवाब दे सकते हैं। लेकिन arvind kejriwal की ईमानदार वाली जो छवि है, क्या वो मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद बनी रहेगी या जो दाग उन पर लगे हैं ये दाग इस चुनाव में भी उनका पीछा नहीं छोड़ेंगे? हालांकि आम आदमी पार्टी का जन्म आंदोलन से हुआ और आम आदमी पार्टी की राजनीति का जो ध्येय था वो अभी फिलहाल यहाँ आसपास कहीं नजर नहीं आता है। No VIP culture, no politics, straight forward बातें करना, ये सभी उनके लक्ष्य हुआ करते थे। पार्टी की रीति नीति हुआ करती थी, युवाओं पर फोकस। लेकिन अभी इस वक्त इस तरह की कोई भी घटना, इस तरह की कोई भी कोशिश आम आदमी पार्टी में अभी नजर नहीं आती। arvind kejriwal लोगों के बीच जाएंगे, जनता के बीच जाएंगे, वो विधानसभा चुनाव के प्रचार के लिए जाएंगे या फिर अपनी जो बेईमान वाली छवि या ईमानदार वाली छवि पर काम करने के लिए वो जाएंगे, ये तो बहरहाल वक्त ही बताएगा। लेकिन इस वक्त भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस पार्टी दिल्ली में उन्हें घेरने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को जमानत मिलने के बाद से ही कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं वो ग्राउंड पर तो भिड़ते हैं ही, लेकिन उनके जो शीर्ष नेता हैं वो एक दूसरे का हाथ पकड़कर चलने की बातें कई मंचों से पहले कर चुके हैं। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही तरफ से आम आदमी पार्टी को घेरा जा रहा है। अब मैं ग्राउंड की आपको हकीकत बताता हूं। दिल्ली में पानी की सप्लाई के लिए पानी को अपने घर में पाने के लिए लोग तरस रहे हैं। दिल्ली में जो फ्री बिजली या सब्सिडी देकर के बिजली दी जा रही थी वो ज़्यादातर जगहों पर अब नदारद है। ज़्यादातर लोगों को बिल्स भरने पड़ रहे हैं और भारी भरकम बिल्स उनके बिजली के आ रहे हैं। चूँकि वो जो फ्रीबीज़ की बात होती थी कि arvind kejriwal की पार्टी जो है वो फ्री बिजली और पानी लोगों को देगी, पानी फ्री है लेकिन पानी आ नहीं रहा, आ रहा है तो गंदा आ रहा है। इस तरह की शिकायतें कई जगह से सामने आई हैं, चाहे नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की बात हो या ईस्ट दिल्ली की बात हो। लेकिन कुछ एक ऐसे, ऐसे क्षेत्र हैं जहां महीनों से पानी आया ही नहीं है और उन जगहों की हालत क्या है, वहां के लोगों की स्थिति देखते हुए, वहां के लोगों के रिएक्शंस जिस तरह से अब तक सामने आए उससे भी साफ जाहिर है कि arvind kejriwal को लेकर नाराजगी तो है, लेकिन इस चुनाव में क्या वो अपनी छवि को एक बार फिर से चमका पाएंगे? क्योंकि दिल्ली की जनता ने उन्हें एक नहीं, दो नहीं, तीन बार मौका दिया और क्या चौथी बार फिर आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal को दिल्ली की जनता मौका देगी, ये भी देखने का विषय होगा। हालांकि इस वक्त दिल्ली विधानसभा चुनाव दिलचस्प हो सकता है। अगर मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देकर किसी और को उस कुर्सी पर बिठाते हैं तो दिल्ली की जनता के काम जरूर होने लग जाएंगे। लेकिन अगर ममता बनर्जी ही की तरह वे भी सिर्फ इमोशनल एंगल लाने के लिए, इमोशनल कार्ड खेलने के लिए ये ऐलान कर रहे हैं कि दो दिन बाद मैं इस्तीफा दूंगा, तो फिर आगे दिल्ली की जनता को इसी तरह से मुसीबतों का सामना करना पड़ना रह सकता है। जैसा कि आपने सुना होगा कि ममता बनर्जी ने भी एक बयान दिया था कि अगर जनता चाहे तो मैं इस्तीफा दे सकती हूं। डॉक्टर के साथ रेप और उसकी हत्या के मामले में प्रदर्शनकारी डॉक्टर से मिलने के लिए ममता बनर्जी वहां गई थीं और उसके बाद उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि अगर जनता चाहे तो, अगर आपको इस्तीफा देना है तो लिखिए, इस्तीफा दे दीजिए, आपको इतनी क्या उसमें नैतिकता आपकी अपनी है, जनता के लिए, जनता के हित में जो आपको काम करना है इतना तो विवेक आपके अंदर होगा ही कि आपने क्या करना है, लेकिन जनता के हित में फैसला हो, ये प्रयास राजनेताओं का होना चाहिए। बहरहाल arvind kejriwal अब जेल से बाहर आ चुके हैं, हरियाणा में विधानसभा के चुनाव होने हैं और दिल्ली से ये संदेश देने का प्रयास हरियाणा में भी किया जा रहा है। हालांकि आम आदमी पार्टी अभी सभी नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ रही है। पिछली बार छियालीस सीटों पर इन्होंने अपने कैंडिडेट्स उतारे थे हरियाणा में और इस बार सभी नब्बे विधानसभा सीटों पर कैंडिडेट्स उतार दिए गए हैं। और ये कैंडिडेट्स कौन है आप ये भी जान लीजिए, ये वो कैंडिडेट्स हैं जो टिकट न मिलने की वजह से नाराज होकर के बीजेपी छोड़कर आए, टिकट न मिलने की वजह से नाराज होकर कांग्रेस छोड़कर आए। अब उन्हें चुनाव लड़ना है, अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करना है, तो आम आदमी पार्टी से अच्छा प्लेटफॉर्म उन्हें भला और कहां मिल सकता था। और दिल्ली में जो परिस्थितियां बन रही हैं, हरियाणा के और दिल्ली के दोनों पड़ोसी राज्य होने के नाते कितना प्रभाव दोनों जगह पड़ेगा ये भी देखने का विषय होगा। हालांकि आम आदमी पार्टी मुख्यालय में आज जो arvind kejriwal ने बातें की, उन बातों का असर दूर तक और देर तक महसूस किया जाएगा। दिल्ली के विधानसभा चुनाव पर उसका क्या सकारात्मक परिणाम आम आदमी पार्टी के लिहाज से पड़ता है, ये भी देखने का विषय होगा। हालांकि कमेंट सेक्शन में इस विषय को लेकर अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो welcome रहेगा आपका।